जय जिनेंद्र दर्शकों, एक बार पुनः लेकर हाजिर हुई हूँ आप सभी का अपना पसंदीदा कार्यक्रम जैन vastu रहस्य, जो एक दूसरे लेवल पे आ चुका है। एक तो हम देखते हैं कि vastu की शुरुआत होती है जो सिर्फ आपको ये जानकारी देती है कि vastu क्या है, किस तरीके से आपके जीवन में कारगर साबित होती है, साथ ही साथ किस तरीके से आपको vastu का प्रयोग करना चाहिए। लेकिन हम उससे कई ऊपर आ चुके हैं और ये सब तो आप भी मानते होंगे क्योंकि लगातार आप इस कार्यक्रम को देख रहे हैं। तो चलिए एक बार फिर से शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की और डॉक्टर साहब का स्वागत करते हैं। डॉक्टर साहब जय जिनेंद्र।
जय जिनेन्द्र।
डॉक्टर साहब, लगातार दर्शक हमसे जुड़ रहे हैं, अभी भी बहुत सारे कॉलर्स हैं जो प्रतीक्षा कर रहे हैं अपने प्रश्नों को लेकर। आइए बात करते हैं उनसे। सबसे पहले कॉलर हमारे साथ नरेंद्र कुमार वेद जी जुड़े हैं। जी नरेंद्र कुमार जी, बताइए क्या पूछना है आपको?
हाँ। भाई अभी जो राजेंद्र कुमार जी का कार्य चल रहा है, इस कार्य से जहाँ जहाँ भी कार्य हुआ है, मेरे यहाँ भी कार्य हुआ था, सब लोग बहुत खुश हैं और जो बताते हैं वो कार्य उनका सफल होता है और जिस प्रकार की वो बीमारी का इलाज कर रहे हैं वो भी सफलतापूर्वक बहुत आगे बढ़ रहे हैं।
जी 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 बिल्कुल, ये तो आप सभी के लिए बहुत ही, आप जब आप चीज़ें बताते हैं तो हम लोग को सुन के बहुत अच्छा लगता है कि डॉक्टर साहब जो मेहनत करते हैं आप सभी के लिए, जो ज्ञान इनके पास है उस ज्ञान के माध्यम से आपकी जीवन की समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। तो thank you so much, आपने यहाँ पर कॉल किया और अपने जो एक्सपीरियंस है वो शेयर किया। अब बताइए क्या पूछना चाहते हैं?
मैं इसके बाद भी एक बार मेरे सामने ही एक जना बीमार होके आया था, तो उसके अंदर उन्होंने 2 मिनट में उसको ठीक कर दिया।
जी जी
तो इसके लिए मैं ये चाहता हूँ जो राजेंद्र जी जो मेहनत कर रहे हैं, हर जगह जगह जाके जो काम कर रहे हैं, इसमें भगवान उनको बहुत सफलता देवे।
जी जी जी
विद्यासागर जी महाराज का उनके ऊपर पूरा आशीर्वाद है, ऐसा आशीर्वाद बना रहे, उस आशीर्वाद से उनके काम भी बहुत अच्छी गति से तेज चल रहा है।
जी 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 बिल्कुल। डॉक्टर साहब क्या कहना चाहेंगे कि आपको लोग इतना पसंद करते हैं, आपके
जी जी।
नहीं
द्वारा चीज़ों को लोग इतना पसंद करते हैं?
देखिए, यह मेरा नहीं बल्कि प्रभु और गुरु की असीम अनुकंपा का फल है। मैं तो सिर्फ एक पुरुषार्थ कर सकता हूँ, लेकिन फल देने वाला तो ऊपर वाला ही होता है।
हम्म हम्म हम्म
बहुत बहुत धन्यवाद बैद साहब, आप जैसे लोग जो कम से कम ऐसे लोगों को यदि मोटिवेट करते रहेंगे देश के, तो निश्चित रूप से एक नई ऊर्जा का संचार होता है। और आप जैसे लोग जो कि निरंतर धर्म के क्षेत्र में धर्म आयतनों के संरक्षण संवर्धन के लिए आप निरंतर काम करते रहते हैं, आपके लिए भी आप जीवन शतायु हो, ऐसी मैं अक्षत अनंत शुभ भावना शुभकामना करता हूँ।
हम्म। डॉक्टर साहब अगले कॉलर संतोष सिंह जी जुड़े हैं हमारे साथ। जी संतोष जी बताइए।
मेरा एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है कि आज के समय में आदमी को मानसिक त्रासना बहुत होती है, निगेटिव नकारात्मक विचार काफ़ी आते हैं,
हम्म हम्म
और इससे मैं काफ़ी जूझ रहा हूँ। उस नकारात्मकता आदमी में होता है, उस जगह में होता है, या उस घर में रहता हूँ या उस वातावरण में रहता हूँ, उस आदमी से इन्फ्लुएंस होता है।
जी।
ये कि नकारात्मक ऊर्जा, निगेटिविटी थॉट आदमी को निकालने के लिए आपकी विधा में कोई सॉल्यूशन है क्या?
संतोष जी, ये बहुत बढ़िया प्रश्न है आपका। शायद अभी तक के हमारे सभी एपिसोडों का सबसे अच्छा प्रश्न है कि हम नकारात्मक विचारों से धीरे धीरे ग्रसित होते होते और नकारात्मक क्यों बन जाते हैं। ये प्रकृति प्रदत्त नियम है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जो व्यक्ति सोचता है और वह वैसा होने लग जाता है। यदि आप नकारात्मक सोच लाएंगे तो नकारात्मकता कार्य रूप में परिवर्तित होने लग जाती है। इसलिए कभी भी किसी भी व्यक्ति को अपने आप में नकारात्मक विचारों की उत्पत्ति नहीं लाना चाहिए। यदि मैं सोचूंगा कि यह कार्य मेरा बनेगा कि नहीं बनेगा, सोचते सोचते एक वक्त वह भी आता है आपका हर घंटे में 4 मिनट का, जो जो सोचता है व्यक्ति वो कार्य रूप में परिवर्तित होता है। वह होता है सुषुम्ना काल का, जो व्यक्ति को पता नहीं होता कि सुषुम्ना नाड़ी कब चल रही है। जब दोनों नासिका छिद्र खुलती है उस समय जो वरदान दे दिया जाता है, जो सोच लिया जाता है, वह कार्य रूप में परिवर्तित होता है। इसलिए किसी भी व्यक्ति को नकारात्मक सोच अपने अंदर नहीं लाना चाहिए। यदि वह व्यक्ति अपना अच्छा सोचता है तब, यदि वह अपना बुरा चाहता है तो नकारात्मक विचारों को प्रति दिवस प्रति क्षण हर सेकंड में लाता जाए। दूसरा कारण जो आपने बोला वो परम सत्य है। कभी कभी नकारात्मकता उस स्थान को स्पर्श करके या भूमि के कारण होती है। जैसे कि सबसे श्रेष्ठ उदाहरण श्रवण कुमार का है कि उस भूमि को स्पर्श करके ही उनके विचारों में नकारात्मकता आई थी। तीसरा कारण होता है कि जब सत्संग की नकारात्मकता, जिन व्यक्तियों के औरा में, आभा मंडल में हम रहते हैं, सत्संग करते हैं और बैठते उठते हैं, उनका भी प्रभाव पड़ता है। जैसे हमारे सत्पुरुषों ने कहा है कि यदि आप जैसी संगति करते हैं वैसे ही बन जाते हैं। यदि साधु की संगति करेंगे तो साधु जैसे विचार आपके अंदर आएंगे। यदि आप किसी अपराधी के साथ रहेंगे तो आपराधिक प्रवृत्ति में बढ़ोतरी होगी और किसी सज्जन पुरुष के साथ रहेंगे तो सज्जन विचार आएंगे। इसलिए संगति यानी कि उस व्यक्ति के औरा, आभा मंडल, चुंबकीय प्रभाव, गुरुत्वाकर्षण बल का प्रभाव पड़ता है और वह प्रभाव हर व्यक्ति के मानव के अवचेतन मन को प्रभावित करके उसकी भावनाओं को परिवर्तित कर देता है। वो व्यक्ति वैसा ही बन जाता है। इसलिए सबसे श्रेष्ठ उपाय तो यही है कि यदि व्यक्ति अपना भला चाहता है तो नकारात्मक विचार अपने अंदर ना लाए, क्योंकि यह शरीर की जो संरचना है, जो vastu, वह यदि उसके अंदर नकारात्मकता आ गई तो फिर जो मकान है, भवन है, फैक्ट्री है, इमारतें हैं, वह भी नकारात्मक हो जाती हैं। क्योंकि इस शरीर की संरचना यानी इस मशीन ने ही उस भवन का निर्माण किया है। जब उस भवन को बनाने वाली इस आपके अंदर बैठी हुई यह मशीन बना सकती है तो उसको विनाश भी, नष्ट भी कर सकती है। इसलिए आपके अंदर सकारात्मक सोच निरंतर ही आना चाहिए।
डॉक्टर साहब, अगली कॉलर पूना से सुजाता शाह जी जुड़ी हमारे साथ। जी सुजाता जी बताइए क्या पूछना चाहती हैं?
मैं ये पूछना चाहती हूँ कि vastushastra के हिसाब से ईशान्य कोने में टॉयलेट होने से vastu में कोई दोष आता है क्या?
जी
सुजाता जी, ईशान कोण वह स्थान है जहां पर हमारे vastu पुरुष का हृदय होता है।
हाँ बोलिए। हाँ।
अब आप बताइए, जब हृदय पर जरा सा भी कोई ब्लॉकेट्स आ जाए तो फिर कितना महंगा ऑपरेशन होता है। ठीक इसी तरह से यदि ईशान कोण पर भूमि के यदि कोई गंदगी कचरा रख दिया जाए तो निश्चित रूप से पूरे घर की एनर्जी डिस्टर्ब हो जाती है। इसलिए लैट्रिन बनाना कदापि उचित नहीं है ईशान कोण पर, क्योंकि सबसे ज़्यादा जीवनदायिनी किरणें सर्वप्रथम आपके घर में ईशान पर ही गिरती हैं और ईशान पर जैसे ही वह गिरेंगी और वैसे ही गिर करके वह गंदी होकर के पूरे के पूरे घर को गंदा कर देंगी, निगेटिव कर देंगी। इसलिए मानसिक, शारीरिक, आर्थिक तीनों तरह से तकलीफें पैदा हो जाती हैं। इसलिए किसी भी घर में, किसी भी भूखंड में और किसी भी फैक्ट्री या व्यापार के स्थल पर ईशान कोण पर लैट्रिन बनाना कदापि उचित नहीं है।
डॉक्टर साहब आगे बढ़ते हैं, अगले कॉलर सत्यनारायण मोदी जी जुड़े हमारे साथ। जी सत्यनारायण जी बताइए क्या पूछना है आपको?
मैं कोई भी बिजनेस करता हूँ उसमें लॉस ही लॉस जाता है,
जी
और इसलिए मेरे को ऐसा मार्गदर्शन दो जो
जी जी
कोई भी कार्य आप सत्यनारायण जी करते हैं लेकिन उसमें लॉस ही लॉस जाता है। उसके तीन कारण होते हैं कि कार्य सही समय पर शुभारंभ ना किया जाए, वह सबसे बड़ा कारण है।
क्या है।
हो सकता है आप क्या जब कार्य आरंभ करते हैं, व्यापार आरंभ करते हैं, क्या किसी से मुहूर्त निकलवाते हैं? उस दिन हो सकता है आपकी अपनी राशि से, आपके नाम की राशि से उस दिन का चंद्रमा अनिष्ट कारक हो, क्योंकि चंद्रमा ही धन और पैसे को लाता है।
हाँ,
चौथा, आठवां, 12वां चंद्रमा होगा तो आपको लाभ कभी नहीं, हानि ही प्राप्त होगी। क्या आप किसी से मुहूर्त पूछते हैं?
नहीं
नहीं पूछते तो फिर लाभ कैसे अर्जित होगा? आप कभी भी, हम दिन में और रात की कल्पना करें तो कैसे फिर रात आ सकती है? ठीक इसी तरह से ही अक्सर कई लोग असफल होने का कारण होता है कि गलत समय में कार्य का शुभारंभ कर देना। दूसरा होता है कि आपके जो आपके भाग्य में है वह इससे विपरीत व्यापार आरंभ करने पर भी सफलता प्राप्त नहीं होती। तीसरी होती है कि उस भूमि में एनर्जी प्रॉपर ना हो तो उस स्थान को परिवर्तित करके भी कई लोग सफल हुए हैं। तो आप इनमें से देख लीजिएगा, तीन में से कौन सा फैक्टर आपके लिए लागू हो रहा है और उसमें सुधार करने पर निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों, ऐसा कोई जिसको मनुष्य योनि मिली फिर जैन कुल प्राप्त हुआ, इतना तो पुण्य आपका है कि आप जीवन यापन अच्छे से कर सकते हैं। लेकिन जब आप पांच तत्वों का सम्यक संतुलन बिगाड़ देते हैं, जब आप द्रव्य क्षेत्र काल भाव का उल्लंघन करने लग जाते हैं, तब आपको आशातीत सफलता नहीं बल्कि निराशा प्राप्त होती है। इसलिए आप इन सारी चीजों का नियम अनुसार पालन करेंगे तो आपके सफलता चरण चूमेगी।
चलिए सर आगे बढ़ते हैं और अगला जो सेशन है मेल का, जिसमें हम अपने दर्शकों के मेल शामिल करते हैं, क्योंकि दर्शक बहुत मेहनत करके डिफरेंट मीडियम चूज करते हैं,
निश्चित रूप से अभी मेरे पास 13,824 जो व्हाट्सएप आए हुए हैं, ऑडियो आए हुए हैं और मैं देख ही नहीं पा रहा हूँ कैसे संभव हो सके।
व्हाट्सएप ऑडियोज है जो।
इस तरह से लोग कॉल लगा रहे हैं, इस तरह से लोग मैसेज भेज रहे हैं, व्हाट्सएप भेज रहे हैं कि पूरा 24 आवर भी मैं आप उनके जवाब देना चाहूँ तब भी संभव नहीं है। लेकिन कहीं ऐसा ना हो दर्शकों कि मुझे ये कार्यक्रम पुनः बंद करना पड़े, इसलिए आप समय पर ही कॉल लगाएं, समय पर ही आपको जवाब मिल पाएंगे।
जी बिल्कुल, तो इसीलिए हम डिफरेंट मीडियम लेकर आ रहे हैं ताकि आपके प्रश्नों के जो उत्तर हैं आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहला जो मेल भेजा है रीमा जी ने, वो कहती हैं कि पूर्व दिशा में उनकी सीढ़ियाँ बनी हुई हैं और सीढ़ियों के ठीक, जी घर की जो सीढ़ी होती है, हाँ, ठीक नीचे WC बनी है, तो क्या ये vastu की दृष्टि से ये ठीक है?
सीढ़ियाँ, घर की सीढ़ी होती है।
अगर नहीं है तो इसके उपाय क्या कर सकते हैं?
सीढ़ी का पूर्व दिशा में निर्मित होना कदापि उचित नहीं है। आपके घर में यश, प्रसिद्धि, नाम, समाज में स्थान प्राप्त नहीं हो पाएगा। यदि आप सर्विस करते हैं तो आपको वहां पर भी पदोन्नति नहीं होगी। यदि आप राजनेता हैं तब भी ऊंचे पद पर नहीं पहुंच पा सकते हैं, क्योंकि करेला और नीम चढ़ा, एक तो सीढ़ी भी नहीं बनाई जाती और उस दिशा में लैट्रिन भी नहीं बनाई जाती, लेकिन लैट्रिन भी वो भी सीढ़ी के नीचे, एक और तीसरा vastu दोष। इस तरह से तीन खतरनाक जबरदस्त vastu दोष हो गए। यह आपको कैंसर जैसे रोग की भी उत्पत्ति करा सकते हैं, क्योंकि जैसे ही वह सीढ़ी के नीचे लैट्रिन बनी और सारी निगेटिविटी पूरे के पूरे घर के कनेक्टिविटी से कनेक्ट हुई आयरन लोहे के माध्यम से और समुचित घर को निगेटिव में परिवर्तित कर दिया। इसलिए आपके पूरे घर का संतुलन बिगड़ जाएगा और वह पूरा घर निगेटिविटी में तब्दील हो जाएगा। इसलिए सीढ़ी के नीचे लेटरिन ना बनाएं। दूसरा, पूर्व दिशा में लेटरिन ना बनाएं और फिर पूर्व दिशा में सीढ़ियों का निर्मित होना कदापि उचित नहीं है। इस सब को हटा दें। यदि हटा नहीं सकते हैं तब ऐसी स्थिति में उस पूरे के पूरे पूर्व दिशा के जितना भी पार्ट है उसे हम चारों कॉर्नर में मरकरी के 4 पिरामिड डाल करके और इसके ऊपर एक चांदी का छोटा सा पिरामिड से कवर्ड कर दें तो निश्चित रूप से वह दोष 50% निवारण हो जाएगा।
डॉक्टर साहब, अगला मेल रवि जी ने किया है। ये कहते हैं मेरी दुकान के बाहर ग्राहक आकर खड़े होते हैं और वापस चले जाते हैं, ऐसा पिछले 3 महीने से हो रहा है, बहुत परेशान हो चुका हूँ, आर्थिक दिक्कत पीछा ही नहीं छोड़ रही है, क्या करूँ, मेरी मदद कीजिए।
रवि जी, हो सकता है किसी भी व्यक्ति ने कुछ निगेटिव एनर्जी आपके दरवाजे, आपके व्यापार के लिए छोड़ दी हो, क्योंकि यदि किसी भी व्यक्ति का उस जमीन पर आकर के उच्चाटन हो रहा है, निस्संदेह उस भूमि पर कोई भी क्रिया की संपादित की गई है। आप कुछ मत कीजिएगा। कोड़िया लोबान और गंधक, सुगंधात्री, सुगंध वाला जावित्री, इन सबको मिला करके गाय के घी में और एक णमोकार मंत्र की माला प्रतिदिन उस स्थान पर बैठ करके दें और वज्र पंजर से सुरक्षा कवच बनाएं और सरसों को आप अपने पूरे के पूरी भूमि पर एक रात्रि के लिए बिछा दें। बिछाने के बाद एक गाय के घी का दीपक आग्नेय कोण पर पूरी रात्रि भर जलने दें। फिर देखिएगा आपको मात्र 3 दिवस में ही परिणाम प्राप्त हो जाएंगे।
डॉक्टर साहब, अगला मेल जो आया है महेश जी ने भेजा है। ये कह रहे हैं कि हमारे घर के साउथ वेस्ट में कुआं बना हुआ है, क्या यह नुकसानदायक है?
महेश जी, यदि आपके भूखंड के नैऋत्य कोण पर कुआं निर्मित किया गया है, वह vastu के अनुसार बिल्कुल विपरीत है। जिन घरों में साउथ वेस्ट में गड्ढा या साउथ वेस्ट में कुआं या साउथ वेस्ट में अंडरग्राउंड वाटर टैंक या साउथ वेस्ट में सेप्टिक टैंक निर्मित किया जाता है, किसी भी तरह का बेसमेंट या लो लाइनिंग निचला स्तर रखा जाता है, उन घरों में कभी भी आशातीत सफलता किसी भी फील्ड में प्राप्त नहीं होती, बल्कि गृह स्वामी कोई लंबी बीमारी का शिकार हो जाता है। इसलिए आप अपने घर का साउथ वेस्ट में जो कुआं निर्मित है, यदि लंबे समय का पुराना कुआं है तो विधि विधान पूर्वक उसे ठंडा करें। ठंडा करने का अभिप्राय पूरी विधि होती है। किसी मुहूर्त निकालने के उपरांत और उसकी vastu रजिस्ट्री करने के उपरांत ही उसे ठंडा करें और उसमें एक कलश स्थापित करें जिसमें 5 हल्दी, 5 सुपारी, पीली सरसों और चांदी के 5 स्वास्तिक रखकर और पीली सरसों से मुख तक भर के और उसके ऊपर एक ढक्कन रख करके जलता हुआ दीपक और पैक करें। तब उस कुएं में श्रेष्ठ किसी खेत की मिट्टी ला करके उसे पूरित करें। इस तरह से आप अपने घर के नैऋत्य कोण के कुएं को ठंडा कर सकते हैं।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, आज के लिए बस इतना ही। बहुत सारे और मेल्स थे हमारे पास, लेकिन समय के कारण हम उन मेल को शामिल नहीं कर पाए हैं। नेक्स्ट एपिसोड में डेफिनेटली उन मेल्स को भी अपने कार्यक्रम में शामिल करेंगे, साथ ही साथ आप जो कॉल करेंगे उन्हें भी शामिल करेंगे। इसी के साथ आपका आने वाला दिन मंगलमय हो, आपके जीवन में खुशियाँ रहें, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो। आपसे विदा चाहूँगी, आज्ञा दीजिए डॉक्टर साहब। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय जिनेंद्र।
जय जिनेन्द्र।
हमारा संस्थान MP Birla group का एक अंग है और देश का प्रमुख केबल निर्माता है। पिछले 3 वर्षों से लगातार हम रिसेशन के कारण घाटे की स्थिति में चल रहे थे। पिछले वर्ष भारत के सुप्रसिद्ध vastu विशेषज्ञ डॉक्टर राजेंद्र जैन जी इंदौर से हमारे आमंत्रण पर सतना पधारे और पूरे प्लांट का निरीक्षण करके उन्होंने vastu संबंधी अनेक दोषों से हमें अवगत कराया और हमारी प्लांट की vastu की जो कमियां थी उनको दूर किया। कुछ ज़मीन पर एनर्जी डेवलप की, उनके सहयोगियों के साथ कुछ भक्तांबर का अखंड पाठ भी किया गया और उन्होंने जो जो उपाय हमें बताए वे सब हमने पूरे किए और उसका नतीजा ये निकला है कि वर्ष 15-16 में हमारा कारखाना प्रॉफिट में आ गया है।